काटे चाहे जो काटे, तो अगर इंटेंशन ही क्लियर हो कि तुम्हें बेवकूफ़ बनाना है, ये मत सोचो कि मुसलमान सुअर काटेगा ही नहीं। अरे क्यों, तुम्हें सुअर खिलाना है, प्रैंक करना है, इंटेंशन ही गलत है, खिलाना है मतलब खिलाना है चाहे जैसे भी, और लिख देना है halal, तुम्हें बाद में पता चल रहा है क्या कर लोगे, कैसा लगेगा, ये कमेंट बताओ।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है PIYUSH RAI, आप देख रहे हैं THE QUESTIONHOurBharat. आज हम लोग बात करेंगे halal हराम और जो भी आज के डेट में देश में माहौल चल रहा है कि halal प्रोडक्ट को या halal सर्टिफाइड प्रोडक्ट को या किसी भी तरह का halal का एक्ट है जो, चाहे जैसे halal मीट हो या वगैरह वगैरह जो भी चीज़ें, उसको बॉयकॉट करने की बात चल रही है। halal इकोनॉमिक्स को बॉयकॉट करने की बात चल रही है। कर्नाटक में बड़े बड़े स्टेप्स लिए जा रहे हैं और देश दुनिया भर में halal के बारे में क्या एक नोशन है, उसके बारे में एक ओपिनियन है मेरा, मैं चाहता हूँ आप उसको सुनिए, समझ में आए, उस पर बात होनी चाहिए, चर्चा हर मुद्दे पे होनी चाहिए। और अगर मेरे कहे हुए शब्द, मेरी दी हुई डेफिनेशन, मेरे अपने व्यूज़, अगर उसमें मैं कहीं गलत हो जाता हूँ तो आप उसको करेक्ट भी कर सकते हैं, फिर उसमें हम लोग डिस्कशन कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में। और मुझे करेक्ट करने से पहले डरिएगा मत, क्योंकि मुझे आप करेक्ट कर सकते हैं, मैं आपका गला नहीं काटूंगा। लेकिन अगर मैं सही हूँ, अगर आपको लगता है कि ये टर्म ही गलत है, आपको लगता है कि इसमें ही प्रॉब्लम है, तो आप इस्लाम, कुरान, शरिया लॉ, इनको आप गलत साबित नहीं कर सकते। आप ऐसा करेंगे तो आप उड़ती हुई तलवार अपने गर्दन पर रिसीव कर लेंगे। तो इस बात का थोड़ा ध्यान रखिएगा। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। वीडियो अच्छा लगे, समझ में आया कि मैं क्या कहना चाह रहा था, तो उसको शेयर करिएगा ताकि और लोगों को भी समझ में आ जाए। और इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। इसमें बहुत सारी पॉपुलर डेफिनेशंस हैं, मतलब अगर आप पूछने जाएंगे तो सबके पास अपनी अपनी डेफिनेशन है, कोई यूनिफॉर्मिटी नहीं कि किसी एक बात पर रिजिड हो जाएंगे कि हाँ यही बात है जो हर तरफ प्रचलित है। लेकिन कुछ कॉमन रीज़न पे लोग एग्री करते हैं कि हाँ लगभग ऐसा ही कुछ है। और halal टर्म एनिमल की किलिंग से रिलेटेड जगहों पे आपको halal, आम तौर पे बोल रहा हूँ, जनरल चीज़ों में आपको देखने को मिलेगा कि जहाँ जहाँ किलिंग्स हो रही हैं एनिमल की खाने के लिए, वहाँ वहाँ आपको halal टर्म होगा कि तरीका क्या है, halal कर रहे हैं और दूसरा ये jhatka. तो इन दोनों में एक बेसिक डिफरेंस सामने आता है और यहीं पर डिस्कशन होता है। लेकिन इसके कई और मायने भी हैं जो मैटर ऑफ डिस्कशन बने हुए हैं। तो जो halal मीट से रिलेटेड पॉपुलर डेफिनेशन है उसके बारे में बात कर लेते हैं। लॉजिकल इंडियन का क्या कहना है, जिससे मैं अभी थोड़ा बहुत सहमत हूँ, इसलिए मैं आपको इनका रेफरेंस देके बताना चाहता हूँ। Halal meat is just a process, just मतलब कुछ पेजेस जो होते हैं, पोर्टल्स होते हैं, वो इतना सिंप्लीफाई कर देते हैं, इतना जनरलाइज कर देते हैं कि हाँ छोटी सी बात है, जस्ट सुन लेते हैं ये जस्ट सी बात क्या है। क्योंकि लिखने का भी एक तरीका होता है कि पढ़ने वाले को लगे कि हाँ ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, अगर ये लोग कह रहे हैं और ऐसा टर्म यूज़ कर रहे हैं तो एक दिमाग में सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन आ जाता है कि हाँ ठीक है, छोटी चीज़। Halal meat is just a process of slaughtering, जहाँ स्लॉटर आ जाए वहाँ जस्ट कैसे आ सकता है, लेकिन खैर, slaughtering the animal slowly In the veins of the neck with the lines of the Quran such that all the blood from the body comes out and it is fit for consumption. It is fit for consumption. इन गधों का मानना है कि गले पे कुरान की आयतें लेते हुए, बोलते हुए या जो भी है, या कुरान के अकॉर्डिंग गले की उस नस को इस तरीके से काटना है धीरे धीरे, टर्म्स पे ध्यान दीजिएगा हिंदी वाले, धीरे धीरे कि खून उसका निकल जाए ताकि कंजम्पशन के लिए फिट हो सके, अच्छा हो सके, ठीक है। The Muslims follow the process as they are prohibited from consuming non halal meat, ठीक है। इनको प्रोहिबिट किया गया। कहाँ से प्रोहिबिट किया गया? कुरान से, इस्लाम से, इनके शरिया लॉ में। मतलब इन जनरल इस्लाम में ये अलाउड नहीं है कि आप नॉन halal मीट खाएं। कोई मुस्लिम देख रहा हो तो एग्री कर सकता है, और मुस्लिम तो बिल्कुल बने रहे क्योंकि उन्हीं से तो डिस्कशन करनी है। अब इस halal वाली घटना ने पॉलिटिकल सिनेरियो ले लिया है और जाहिर सी बात है नेता मतलब politics. अगर नेता ने एक स्टेटमेंट दे दिया मतलब इसके पीछे politics है, चाहे कोई भी नेता दे रहा हो। तो किसी का कहना है भाई क्यों रोक रहे हो, सिर्फ एक खाने की तो बात है, मीट की तो बात है, सिर्फ यही तो चीज़ है, सिर्फ वही तो चीज़ है, छोटे मोटे फालतू से तर्क दिए जा रहे हैं। कई लोगों का कहना है कि भाई हिंदूज़ के अपने वेज हैं, उनका अगर उनका कहना है कि हम halal नहीं झटके से खाएंगे, हम एक बार में स्लॉटर करेंगे और हम वो खाएंगे, हमारा अपना तरीका, आप अपना इम्पोज मत करो हम पे, ठीक है। जाहिर सी बात है, बेसिक सी बात है, उनकी भी अपनी फ्रीडम है, लिबर्टी है, राइट टू चॉइस है, सब कुछ है, तो आप क्यों इम्पोज कर रहे हो। ऐसी halal से रिलेटेड एक टर्म होता है halala, ठीक है, आपको पता है ये halala टर्म बेसिकली वहाँ यूज़ होता है जहाँ पे मुस्लिम मैरिजेज होती हैं, और जब आप अपनी वाइफ को डाइवोर्स कर देते हो, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट है इस्लाम में शादी एक कॉन्ट्रैक्ट है, आप जब चाहो तब डाइवोर्स दे देते हो, आपने दे दिया, उसके बाद अगर आपको फिर कहीं से प्यार आ गया, चाहे आप दोनों का आ गया, चाहे उनमें से किसी एक को आ गया, चाहे जो है, अगर आपको मैरिज में वापस आना है तो एक प्रैक्टिस होती है halala. उसमें क्या होता है, आपको विमेन को, विमेन के साथ ही ऐसा होना है, अगर मैं गलत हूँ तो साबित कर दो या फिर मुझे करेक्ट करो, जो भी बात है। मुस्लिम विमेन को किसी अदर मुस्लिम मेन के साथ पूरा निकाह करना है, हम बिस्तर होना है, फिजिकल रिलेशन स्थापित करना है, कनेक्शन बनाना है, और उसके बाद वो जब छोड़ेगा तब आप फिट हो, जैसे यहाँ कहा जाना ना फिट फॉर कंजम्पशन, वैसे वहाँ आप फिट हो दोबारा अपने पिछले वाले के साथ शादी करने के लिए। मतलब मुस्लिम विमेन का शोषण करने के लिए ये टर्म निकाला गया है एक तरीके से। जाहिर सी बात है कम शोषण नहीं होता, वरना पे जिस तरीके से एक एक महिला के दस दस बच्चे होते हैं, अब आप कोई मुझे लॉजिक दे देगा कि हिंदुओं में भी होता था वगैरह वगैरह वगैरह, तो ये गधे अपनी बात पे हो जाते हैं। कहीं होता था, कहीं सिर्फ हो रहा है और होता आया है और अभी भी रुकने का नाम नहीं ले रहा है, में बहुत फ़र्क है। कई जगह आप ये भी देखेंगे कि मुस्लिम्स में ये भी आता है कि क्या halal है क्या हराम है, मतलब क्या डूज़ हैं क्या डोंट्स हैं। मतलब अगर halal है तो आप कर सकते हो, अगर हराम है तो आप नहीं कर सकते। कई चीज़ें मुसलमानों में होती है कि ये प्रैक्टिस हराम है, मान लो ये दारू पीना हराम है इस्लाम में, आ, ये कहा जाता है कि शादी से पहले सेक्स हराम है, ऐसा कहा जाता है कि विमेन के साथ रिलेशन स्थापित करना शादी से पहले गलत है, और कई ऐसी चीज़ें, नशा और वगैरह वगैरह, आप इमेजिन नहीं कर सकते, कहने को तो कई चीज़ें हैं। उसी तरीके से halal मतलब क्या अलाउड है, जो ये सब चीज़ें अलाउड हैं, आप ये कर सकते हैं। तो एक तरीके से डूज एंड डोंट्स भी हैं, डायरेक्शंस भी हैं कि आपको इन्हीं पे चलना है, इसके आप इधर उधर साइकिल से ट्रैक से नहीं भटक सकते। आपकी पटरी से अगर आप गाड़ी गई तो आप मुनाफिक हो जाओगे, आप नॉन मुस्लिम भी हो सकते हो, आपको फिर जीने वीने का हक नहीं है, सीधा जहन्नम मिलेगा। तो अगर ये डूज एंड डोंट्स हैं, अगर ये इस्लामिक लॉ है, अगर ये शरिया लॉ के हिसाब से चल रहा है, जैसे कि आ, कहा जा रहा है कि अभी Himalaya की भी पॉलिसी है कि इस्लामिक और शरिया लॉ के अकॉर्डिंग हम चलते हैं और ध्यान दे रहे हैं और सबके लिए वगैरह वगैरह, और इस पर पूरा विवाद हो गया है कि जितने भी halal प्रोडक्ट्स हैं, halal सर्टिफाइड प्रोडक्ट्स हैं, चाहे Himalaya के हों चाहे किसी के भी हों, किसी के भी हों, हम उसको बॉयकॉट करेंगे। ऐसा हो रहा है, लोग दुकानों पे जा रहे हैं और वहाँ से पता अगर चल जा रहा है कि halal प्रोडक्ट है या halal सर्टिफाइड है, तो वो अवॉइड कर रहे हैं, वो सीधा मुंह पे बोल के आ रहे हैं कि आज के बाद हम दुकान पे नहीं आएंगे। अब बात कर लेते हैं झटके की। झटका एक ऐसा तरीका होता है जहाँ पे आपने उस जो भी जानवर आप खाने के लिए, वैसे तो मैं उस चीज़ के ही खिलाफ़ हूँ, मैं तो एनिमल ईटिंग के ही खिलाफ़ हूँ, लेकिन खैर झटके में यह कि आपने अगले का गला काटा जानवर का, जिसको भी आप खाना चाह रहे हैं, और एक बार में काम ख़त्म, ठीक है, no pain, no slow cutting, no throat slitting, कुछ नहीं। इन दोनों में क्या फ़र्क है ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पे देखें और लॉजिकल केमिकल रिएक्शन पे देखें, इसका आपको पूरा डिटेल वीडियो सब कुछ मिल सकता है, मैं आपको शॉर्ट में बता दे रहा हूँ। halal में अभी कहा जा रहा है कि स्लोली काटा जाता है कुरान की आयतें पढ़ के, ताकि ब्लड निकल जाए, ताकि कंज्यूम कंजम्पशन के लिए ठीक हो जाए। तो ये सबसे बेवकूफ़ों भरा स्टेटमेंट है। जाहिर सी बात है, अगर body, normal body, human body ले लो, कोई भी बॉडी ले लो, अगर आप उसको कहीं कट लगाते हो, ब्लड निकलता है, तो पूरी बॉडी के केमिकल रिएक्शन अलग तरीके से ही फॉर्म हो जाते हैं और वहाँ पे रश हो जाता है कि वहाँ पे क्लॉटिंग हो, ब्लड्स निकले, वहाँ पे क्लॉटिंग हो, वो एरिया ठीक किया जाए। तो एक अलग केमिकल रिएक्शन निकला, आपका दिमाग आपको अलग सिग्नल भेज रहा है, आपका दिमाग आपको उस बॉडी पार्ट पे अलग सिग्नल भेज रहा है कि उसको हील करना है जल्दी से, आपको दर्द हो रहा है, आपको पेन हो रहा है, आप सफ़र कर रहे हो, ठीक है, आपके अंदर अलग अलग तरीके के इमोशन चेंज हो रहे हैं। तो जहाँ पे गला ही काटा जा रहा है, जहाँ पे बचने की ही उम्मीद नहीं है और पूरी बॉडी में अलग तरह के केमिकल रिएक्शन निकल रहे हैं, आपको लग रहा है कि वो बॉडी फिट है कंजम्पशन के लिए? पहली चीज़ तो ये। झटके में ये है कि अगर आपने काट के ख़त्म कर दिया, उसको रिएक्ट करने का ही टाइम नहीं मिला, रिएक्ट करने का ही टाइम नहीं देना है, मिली सेकेंड्स में सब ख़त्म। और यहाँ जब तक मतलब आप अगर मुर्गा भी कटवाने जाएंगे, नॉर्मल बात कर रहा हूँ, बकरा और ऊँट और गाय भैंस जो ये लोग करते हैं वो दूसरी चीज़ हो गई, सिर्फ मुर्गे की अगर बात कर लें सबसे छोटा, तो उसको ये लोग क्या करते हैं, गला हल्का सा काट के ड्रम में डाल देते हैं। वो फड़फड़ाता रहेगा, पूरा ड्रम हिल जाएगा। जब तक वो हिलना बंद नहीं होता ये लोग निकालते नहीं हैं, फिर उसके बाद खच्चे से पूरा काट देते हैं। क्या ये बात जानने के बाद भी कोई ख़रीदना चाहेगा? पहली बात कोई कमेंट में बताए। अब आ जाते हैं दूसरी चीज़ पे, halal jhatka. आप एक तरीके की डूइंग्स को, एक तरीके के एक्ट को, एक तरीके की प्रैक्टिस को जो एक कम्युनिटी से निकली हुई है, आप उसको नेशनली या ग्लोबली या कहीं भी उस व्यक्ति पे कैसे थोप देंगे अगर वो चाहता है कि मैं ये प्रोडक्ट लूँ ही ना। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर मैं कहूँ कि हिंदुस्तान में हिंदू मेजॉरिटी है और वो मंदिर से निकला हुआ प्रसाद हर मुसलमान को बांटना, मुसलमान छोड़ो, हिंदू तो ये सोचता है कि हर इंसान को, हर ह्यूमन बीइंग को मंदिर के बाहर में प्रसाद बांटूंगा, चाहे भिखारी हो, चाहे अमीर हो, चाहे गरीब हो, उसकी प्रैक्टिस में है, आदत में है, पेट भरूंगा, प्रसाद बांटूंगा, मुंह मीठा कराऊंगा, खुशी में सब कुछ। अगर मुसलमान कहे कि भाई मुझे मत दो प्रसाद, मुझे नहीं खाना, तुम्हारे लिए ठीक होगा, मुझे नहीं खाना, मेरे लिए अलाउ नहीं है, तो ये बात कहाँ तक सही होगी कि मैं उसके ज़बरदस्ती उसके मुंह में ठूस दूँ, भले मुझे लगे कि सही है या गलत है, चाहे जो है, मेरी इंटेंशन चाहे जो है, अगर मुझे पता है कि उसको नहीं चाहिए, मेरी कम्युनिटी समझ रही कि उस मुस्लिम कम्युनिटी को नहीं चाहिए, तो क्या सही होगा कि मैं ज़बरदस्ती उनकी मर्जी के अगेंस्ट उन पर सब कुछ थोप दूँ? तो Bharat में जिसको झटका खाना है वो झटका खा सकता है, जिसको halal खाना है वो halal खा सकता है। तो ये halal certification, ये halal इकोनॉमिक, ये halal का इन्फोर्समेंट, इम्पोजिशन, ये क्यों किया जा रहा है? मैं साफ साफ इस वीडियो में कहना चाहता हूँ, मुझे नहीं खाना halal. मैंने भी नॉनवेज खाया है, मैं कोई वो नहीं कहूँगा कि मैं बहुत दूध का धुला हूँ, मैं नहीं, मैं ट्राई कर रहा हूँ कि मैं ना खाऊँ, ना खाना पड़े। और जब मैं इतना अवेयर हुआ, मैं चिकन लेने गया तो मैंने देखा उसने वही प्रैक्टिस की। मैंने कहा ऐसे क्यों कर रहे हो, झटके से करो। तो सब ऐसे खड़े हो के मुझे घूरने लगे जैसे क्या ऐसी कुछ टेररिस्टों वाली बात कर दी। उनके लिए ऐसा लगता है बिल्कुल मतलब किसी एलियन ने कुछ एलियन शब्द बोल दिए कि मतलब बिल्कुल ऐसा उनको आदत ही नहीं सुनने की, उनको अपोज की आदत ही नहीं है। तो मैं बोल रहा हूँ ये पूरे देश में मेरी इच्छा भी है, मेरी मांग भी है कि पूरे देश में एक मुहिम चलाइए, हमें halal नहीं खाना है तो हम नहीं खाएंगे, जिसको खाना है उसको खिलाओ, हम नहीं खाएंगे, हम पे इम्पोज मत करो, वरना हम वो दुकान बॉयकॉट करेंगे, halal इकोनॉमी को हम डाउन करेंगे। हमें झटका खाना है, हमें झटका दो, हमें नहीं खाना हम नहीं खाएंगे, हमारी मर्ज़ी। हमारे लिए वो प्रोडक्ट्स पे जो halal वाला स्टिकर लगा होता है ना, सर्टिफिकेशन वाला, हम वो नहीं खाएंगे। ये सब चीज़ें बंद होनी चाहिए, इम्पोजिशन बंद होना चाहिए। तो ये इस halal मुद्दे पे मेरा ओपिनियन था, मेरा व्यू था। मैं चाहता हूँ इस पर डिस्कशन हो, इस पर बात छिड़े, इस पर मुहिम चले। halal नहीं खा, अगर आपको जानबूझ के इंटेंशनली ही बेचना है तो आप लिख दो halal ओनली फॉर मुस्लिम्स, और यहाँ पे मतलब बड़े-बड़े अक्षरों में लिख लो, और वहाँ पे हिंदू नहीं जाएगा, ठीक।
और झटके के लिए भी अलग से शॉप्स खुल जाएं, जहाँ पे जाहिर सी बात है मुस्लिम नहीं जाएगा। हमको बेवकूफ़ बना के हमारे ऊपर इम्पोज करके, अगर, अगर एक एग्जाम्पल की तरह कर लें कि हमें कैसा फील हो रहा है बिट्रेयल वाली चीज़, कि अगर तुमको सुअर खिला दिया जाए halal बोल के, सिर्फ halal बोल के सुअर खिला दिया जाए, क्या रिएक्शन होगा मुझे कमेंट में बताओ। काटे चाहे जो काटे, तो अगर इंटेंशन ही क्लियर हो कि तुम्हें बेवकूफ़ बनाना है, ये मत सोचो कि मुसलमान सुअर काटेगा ही नहीं। अरे क्यों, तुम्हें सुअर खिलाना है, प्रैंक करना है, इंटेंशन ही गलत है, खिलाना है मतलब खिलाना है चाहे जैसे भी, और लिख देना है halal, तुम्हें बाद में पता चल रहा है क्या कर लोगे, कैसा लगेगा, ये कमेंट में बताओ। खैर इस वीडियो में इतना ही। मैं चाहता हूँ कि आप इसको शेयर करें, ओपिनियन आपका भी कुछ होगा काउंटर, कमेंट में बताइए। नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। किसी भी तरह का सपोर्ट करना हो तो आपने देख लिया है, कर सकते हैं, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में और भी तरीके हैं, और भी प्लेटफॉर्म पे आप चाहें तो फॉलो कर सकते हैं। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।